देखिए दोस्तों, अगस्त का जो महीना है वो अभी स्टार्ट हो चुका है और आप देखते हैं कि कई कई जगह पे बहुत ज़्यादा मात्रा में बारिश भी हो रही है। देखिए, इस महीने में आपके गार्डन में जो भी प्लांट है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप देखेंगे कि जो प्लांट है उसकी जो ग्रोथ है वो रुकी हुई है। जो कलियाँ आनी चाहिए वो कलियाँ बहुत ही कम मात्रा में आ रही है और जो फूलों की साइज़ है वो भी काफ़ी छोटी हो चुकी है। और जब आप गमले की मिट्टी को आप देखेंगे तो वो पूरी जाम हो चुकी होती है। इसके दो तीन रीज़न हो सकते हैं। देखिए, जैसे ही जुलाई महीना स्टार्ट होता है, जो हमारे प्लांट जो तेज़ धूप के कारण पूरे स्ट्रेस में थे, जैसे ही बारिश स्टार्ट होती है वो अपनी ग्रोथ में आ जाते हैं। और आपके जो भी प्लांट है, आप देखेंगे कि एक महीने के अंदर ही वो पूरे प्लांट हरे भरे होने के साथ साथ वो कलर फूलों से भी भर जाते हैं। पर जैसे ही अगस्त महीना स्टार्ट होता है और आप देखते हैं कि आपके जो प्लांट है उसकी जो शाइनिंग है वो काफ़ी डल हो जाती है और जो मैंने आपको जो प्रॉब्लम बताई है वो प्रॉब्लम हमारे गार्डन में क्रिएट होने लगते हैं। इसके दोस्तों दो तीन रीज़न हो सकते हैं। सबसे पहले तो हमारे गार्डन में जो प्लांट है, कंटिन्यू बारिश होने के कारण जो हमारे गमले की मिट्टी है उसकी जो पीएच लेवल है वो अनबैलेंसिंग हो जाते हैं और इस टाइम पे हम अच्छा से अच्छा फर्टिलाइजर देने के बाद भी जो न्यूट्रिशन है वो हमारे प्लांट को मिल नहीं पाता है। इसके बाद जो दूसरा सबसे बड़ा रीज़न है कि आप देखते हैं कि बरसात के मौसम में जब ज़्यादा मात्रा में बारिश होती है तो हमारे जो गमले हैं वो ओवरफ्लो होकर बनने लगते हैं। इसके कारण हम कोई भी फर्टिलाइजर देते हैं उसका जो भी न्यूट्रिशन है वो पानी के साथ बह जाता है और हमारे प्लांट को जो न्यूट्रिशन चाहिए वो न्यूट्रिशन मिल नहीं पाता है। इसके कारण भी हमारा जो प्लांट है उसकी ग्रोथ रुक जाती है। और बरसात के मौसम में आप लोगों ने देखा होगा कि जब कंटिन्यू बारिश होती है तो कभी-कभी एक एक हफ्ते तक जो सूरज है वो निकलता नहीं है और हमारे जो भी प्लांट है उसे खाना बनाने के लिए सनलाइट की बहुत ज़्यादा मात्रा में आवश्यकता होती है। पर दोस्तों, सनलाइट ना होने के कारण जो हमारे प्लांट है वो खाना अच्छी तरह से बना नहीं पाते हैं और इसके कारण भी हमारे जो प्लांट है उसकी जो ग्रोथ है वो रुक जाती है। और इसी के साथ साथ हमारे जो फूलों वाले प्लांट है इसमें काफ़ी कम मात्रा में फ्लावर होती है और कभी-कभी आप देखते हैं कि जो फूल आता है उसकी साइज़ भी काफ़ी छोटी होती है। देखिए, ये जो समस्या है ये आम समस्या है और ये अगस्त के महीने में ये सभी गार्डन में होता है, वो नई बात नहीं है। देखिए, अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखेंगे और जो फर्टिलाइज़र जो आज मैं बना के आपको दिखाने वाला हूँ उसका यूज़ करेंगे तो आपके जो प्लांट है उसकी जो ग्रोथ रुकी हुई है या जो फूलों वाले प्लांट है उसमें कलियाँ बहुत ही कम मात्रा में आ रही है या जो कलियाँ आ रही है पर ड्रॉप हो रही है या फूलों की साइज़ काफ़ी छोटी हो रही है, ये सभी तरह की समस्या धीरे धीरे करके सॉल्व हो जाएगी और आपका जो प्लांट है वो वापस हरा भरा होने के साथ साथ कलर फूलों से भर जाएगा। देखिए, आज जो मैं आपको जो फर्टिलाइज़र बना के दिखाने वाला हूँ वो लिक्विड बेस में हम लोग बनाएंगे और रासायनिक और ऑर्गेनिक ऐसे दोनों फर्टिलाइज़र मिलाकर हम लोग ये फर्टिलाइज़र बनाने वाले हैं। और इस टाइम पे यानी अगस्त के महीने में इस फर्टिलाइज़र को यूज़ करना बहुत ही आवश्यक होता है। अगर आपके जो भी प्लांट है अगर उसमें समस्या नज़र आ रही है जो मैंने आपको बताई है तो इस फर्टिलाइज़र को अवश्य यूज करके देखिए, क्योंकि इसका यूज करने से आप देखते हैं कि जो हमारे गमले की मिट्टी है वो कंटिन्यू बारिश के कारण वो हमेशा गीली रहती है। और इसी के साथ साथ आप देखते हैं कि जब ज़्यादा बारिश होती है तो जो भी पानी है वो ओवरफ्लो होकर बहने लगता है, यानी इस मिट्टी में जो भी न्यूट्रिशन है वो पानी के साथ बह जाता है। इसके लिए इसकी जो उर्वरक शक्ति है वो काफ़ी कम हो जाती है। तो इसके लिए दोस्तों जो फर्टिलाइज़र मैं आपको बना के दिखाने वाला हूँ, अगर आप उसका यूज करते हैं तो आपके गार्डन में जो भी समस्या है वो दूर हो जाएगी। तो इसे किस तरह से बनाना है और इसे बनाने के बाद हमारे जो भी गमले हैं इसमें किस तरह से हमें यूज करना है, ये सभी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए दोस्तों, आज जो हम फर्टिलाइज़र बनाने वाले हैं वो तीन चीज़ें लेकर हम लोग बनाएंगे और उसमें जो हम तीन चीज़ें यूज करने वाले हैं ये कोई नई चीज़ नहीं है, आप इसका अक्सर अपने गार्डन में यूज करते होंगे। तो सबसे पहले आपको गोबर की खाद को ले लेना है। देखिए अगर आपके पास गोबर की खाद नहीं है तो इसकी जगह पे आप वर्मी कंपोस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए गोबर की खाद में बहुत ज़्यादा मात्रा में NPK तो होता ही है, पर इसी में काफ़ी मात्रा में मैग्नीशियम, आयरन और आयोडीन भी पाया जाता है। और सबसे बड़ी बात, आप जब भी गोबर की खाद को लेते हैं तो वो कम से कम छः महीने पुराने होने चाहिए, या फिर जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ इस तरह से इसे डिकम्पोज करना बहुत ही आवश्यक होता है। ये जो अभी गोबर देख रहे हैं इसे मैंने अच्छी तरह से डिकम्पोज कर लिया है और डिकम्पोज कैसे करना है इसका भी वीडियो मैंने अपलोड किया है, अगर आप चाहते हैं तो देख सकते हैं। और इसी फर्टिलाइज़र में जो हम दूसरी चीज़ मिलाने वाले हैं वह है राख। देखिए आपके पास लकड़ी की राख हो या कंडे की राख हो, जो आपके पास अवेलेबल है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लकड़ी की राख में बहुत ज़्यादा मात्रा में पोटास होता है और सबसे बड़ी बात तो ये दोस्तों एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरिया का भी काम करता है। अगर आपके गार्डन में जो गमले की मिट्टी है उसमें कोई भी हार्मफुल बैक्टीरिया है, अगर उसका यूज करते हैं तो जो भी हार्मफुल बैक्टीरिया है वो ख़त्म हो जाते हैं। और इसी के साथ साथ अगर इसे महीने में या डेढ़ महीने में एक बार इस्तेमाल करते हैं तो गमले की जो मिट्टी है उसकी जो उर्वरक शक्ति है वो भी काफ़ी बढ़ जाती है। और इस फर्टिलाइज़र में जो हम तीसरी चीज़ लेने वाले हैं वो है DAP। देखिए DAP ये रासायनिक फर्टिलाइज़र है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आज जो हम फर्टिलाइज़र बनाने वाले हैं वो रासायनिक और ऑर्गेनिक ऐसे कॉम्बाइन करके हम लोग बनाएंगे। और जो हम लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाने वाले हैं ये तीनों चीज़ें मिलाकर हम लोग बनाएंगे, यानी रासायनिक और ऑर्गेनिक ऐसे कॉम्बाइन ये फर्टिलाइज़र बनेगा। तो सबसे पहले आपको लिक्विड बेस में फर्टिलाइज़र बनाना है, इसके लिए आपको पानी की आवश्यकता होगी। मेरे गार्डन में दोस्तों काफ़ी प्लांट है, इसके लिए मैं दस लीटर पानी ले रहा हूँ। अगर आपके गार्डन में कम प्लांट है तो इसके हिसाब से आप पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसमें जो गोबर की खाद मैंने ली थी उसे सबसे पहले मैंने इसमें डाल दिया है। और इसी में आप देख सकते हैं जो राख मैंने ली है उसका भी आपको इस्तेमाल करना है। देखिए राख को जितना हो सके आपको महीने में या दो महीने में एक ही बार इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये बहुत ही हीट होती है, इसका ज़्यादा मात्रा में हमें इस्तेमाल नहीं करना है। तो मैंने एक मुठ भर जो राख है उसका भी इस्तेमाल किया है। और इसी में आपको एक चम्मच जो DAP है उसके दाने का इस्तेमाल करना है। देखिए DAP में काफ़ी मात्रा में फास्फोरस और नाइट्रोजन की मात्रा होती है, यानी इसमें 46% फास्फोरस पाया जाता है और 18% इसमें नाइट्रोजन पाया जाता है। देखिए इसका जो रिजल्ट है ये आपको बहुत ही फास्ट मिलेगा क्योंकि ये रासायनिक फर्टिलाइज़र है। इसके लिए gardening में और खेती में इसका काफ़ी मात्रा में इस्तेमाल होता है। और ख़ास करके जो नर्सरी वाले हैं वो अपने गार्डन में ज़्यादा फूल पाने के लिए और जो प्लांट है उसकी ग्रोथ अच्छी तरह से होने के लिए इसका काफ़ी मात्रा में इस्तेमाल होता है। तो आप देख सकते हैं जो घोल हम लोगों ने बनाया था उसे ज़्यादा टाइम हमें नहीं रखना है, सिर्फ छः घंटे आपको इसे ऐसे ही रखना है। और जैसे ही छः घंटे कंप्लीट होते हैं इस लिक्विड को आप यूज कर सकते हैं। तो यूज करने से पहले इसे जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ इस तरह से आपको अच्छी तरह से वापस मिक्स कर लेना है ताकि जो जो चीज़ें हम लोगों ने इसमें मिक्स की है वो अच्छी तरह से पानी में घुल जाए। देखिए ये जो फर्टिलाइज़र है आप बिना छाने भी आप अपने गमले में इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जब हम लोगों ने जो फर्टिलाइज़र बनाया है उसमें राख का भी इस्तेमाल किया है। इसके कारण जो हमारे गमले की मिट्टी है उसमें कोई भी फंगस का अटैक नहीं होगा। इसके लिए आप बिना छाने भी इस्तेमाल कर सकते हैं। या जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ उस तरह से इसे आप कपड़े के सहारे से या छाननी से अच्छी तरह से छान लेना है और छान के भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो फर्टिलाइज़र है इसकी एक खासियत है, आप इसे गर्मी के मौसम में, सर्दी के मौसम में और बरसात के मौसम में भी यूज कर सकते हैं। सिर्फ आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो इंडोर प्लांट है उसमें बहुत ही कम मात्रा में हमें इस्तेमाल करना है। और ये जो फर्टिलाइज़र है इसे आपको महीने में या डेढ़ महीने में एक ही बार इस्तेमाल करना है, कंटिन्यू इसका यूज नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं तो जो गोबर की खाद है उसका लिक्विड बनाकर आप यूज कर सकते हैं। पर दोस्तों जो DAP है या फिर राख है इसका ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि जो राख है उसमें काफ़ी मात्रा में हीट होती है। और इसी के साथ साथ इसमें जो DAP का हम लोगों ने इस्तेमाल किया है, DAP एक रासायनिक फर्टिलाइज़र है, इसलिए जितना हो सके आपको रासायनिक फर्टिलाइज़र बहुत ही कम मात्रा में इस्तेमाल करना है। यानी डेढ़ महीने में या दो महीने में एक ही बार इस लिक्विड फर्टिलाइजर बनाकर अब अपने गार्डन में यूज कर सकते हैं। आज जो हम लोगों ने फर्टिलाइज़र बनाया है इसे अब अपने गार्डन में जो भी प्लांट हो, फिर वो चाहे वो फलों वाला हो, फूलों वाले या सब्जी वाले प्लांट हो, सभी प्लांट पे आप दे सकते हैं। और मेन बात तो हम लोगों ने रासायनिक और ऑर्गेनिक ऐसे दोनों फर्टिलाइज़र मिलाकर ये फर्टिलाइज़र को बनाया है। इसके लिए इसकी जो पावर है ये बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर आपके गार्डन में जो समस्या मैंने आपको बताई है, अगर इसमें से कोई भी समस्या है तो अवश्य इसका यूज करिए। आपका जो प्लांट है आप देखेंगे पंद्रह दिन के अंदर ही वो हरा भरा होने के साथ साथ कलर फूलों से भी बढ़ जाएगा। मेरा मानना है कि इस फर्टिलाइज़र को आप अवश्य बनाकर यूज करिए और ख़ास करके अगस्त के महीने में ये ज़्यादा करके जो प्रॉब्लम आती है इसके लिए ये फर्टिलाइज़र बहुत ही अच्छा है। तो एक बार इसे बनाकर आप यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ अभी आपसे विदा लेता हूँ। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।